साओधी अरब ने हत्याओं और चरमपद्धी समोहों से जुड़ाओं रखने सहीद विभिन अपरादों के लिए दोसी ठहराया गया 81 लोग को सामोहिक रूप से सन्वार को मृत दंड दे दिया साओधी अरब के आधुनिक इतिहास में एक ही दिन में सामोहिक रूप से सबसे ज़्यादा लोगों को मृत दंड दिया गया था हलाकि यह असपश नहीं है कि सरकार ने मिल्टो डर्ण देनी के लिए सन्वार का दिन क्यों चुना यह घट्टा क्रम ऐसे वक्त हुआ है जब दुनिया का पूरा ध्यान रूस यूक्रेयन पर केंदरी थै कुरोना वाइरस महमारी के दौरान साओधी अरब में मौत के सजा के मामलों के संख्या में कमी आय थी हलाकि किंग सल्मान और उनके बेटे क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान के सासन काल में विविन मामलों में दोसियों का सीर कलम करना जारी रहा सरकार नियंतरित साओधी प्रेस एजंसी ने सन्यवार को दिये गए मिर्टदंड की जनकारी देते हुए कहा कि उनमें निर्दोस पूरुसों, महिलाव और बच्चों की हत्या सहित विविन अपराधों के दोसी सामिल थे सरकार ने यह भी कहा कि मिर्टदंड दिये गए लोगों में से कुछ लोग अलकाईदा, इसलामिकी इस्टेट, समू के सदसे और यमन के हुटी भी द्रोही के समर्थ तक थे मिर्टदंड दिये गए लोगों में साओधी अरब के 73 यमन के साथ نागरिक थे सिरिया के एक नागरिक को भी मौत की सजा दी गई खालाकि यह नहीं बताया गया कि मिरितुदंट कहा दिया गया साउधी प्रेस एजनसी ने कहा आरोपियों को वकील रखने की सुबदा दी गई थी और नयाइक प्रक्रिया के दोरान साउधी के कानून के ताथ उनके पुण अधिकारों की गरांटी दी गई थी इन में से कई को जगहने अपरादों का दोसी पाया गया था कुछ घटनाओं में बड़ी संख्या में नागरिक और कानून परवर्तन अधिकारी मारे गए थी मानवाधिकार संगठनों ने मृतुदन देने के लिए साउधी अरब की आलोशना की है लंदन इस्तित मानवाधिकार संगठन रेप्रिव की उप निदेशक सोरया बाववेंस ने कहा दुनिया को अब तक पता चल जाना चाहिए कि जब मुहम्मद बिन सलमान ने सुधार का वादा किया है तो रक्तपात होना तैय है European Saudi Organization for Human Rights के निदेशक अली अदुबासी ने आरोप लगाया कि जिन लोगों को मिर्टजन दिया गया है उन्हें प्रतारित किया गया है और गुप्चुप तरीके से मुकदमा चलाया गया है इससे पहले जनवरी 2016 में एक सिया धर्म समेथ 47 लोगों की सामोही कुरूप से मिर्टजन दिया है वहीं वर्ज 2019 में 37 लोगों का सिर कलम कर दिया गया इसमें अधिकतर अल्प संख्यक सिया समुदाय के लोग थे तो दोस्तो आसागर तो आपको जनकारी पसंद आई होगी अगर जनकारी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बस्तिक करें धन्यवाद